ये Yamaha P S R I five hundred जो कि हम इस computer में ऑडासिटी के साथ जोड़ के आप लोग को कैसे रिकॉर्डिंग करना है अच्छी क्वालिटी में, वो आप लोग को बताऊंगा। इसके लिए सबसे पहले क्या करना होगा, आपको एक केबल चाहिए ये computer में जोड़ने के होस्ट के लिए। तो उसके लिए एक केबल आता है जो प्रिंटर केबल। आप ऐसे केबल देख लें, एक साइड ये जाएगा हमारा कीबोर्ड में और ये हमारा पोर्ट जाएगा यूएसबी, जो कि computer के यूएसबी पोर्ट में। ओके, तो ये केबल आपको लेना है किसी भी शॉप से जाके या अमेज़न से ख़रीदे, और वहाँ पे आप बोल सकते हैं कि हमें प्रिंटर केबल चाहिए, बी टाइप केबल है, प्रिंटर केबल बोलेंगे आपको इस केबल मिल जाएगी। सबसे पहले क्या करते हैं, हम इसको ऑन कर लेते हैं। ये हमारा यामाहा का ऑन हो गया है। अब ये केबल के ये वाले जो ये वाले पोर्ट है इसको हम इसमें जोड़ेंगे। देखो इसमें क्या होता है, ये है पावर सप्लाई, जो हम यहाँ से यहाँ से पावर दिए हैं, वहाँ से दिए हैं पावर, है ना। और ये है हमने हेडफोन, यहाँ पे फ़ोन्स है, ये फ़ोन्स को यहाँ पे कनेक्ट करके ये हेडफोन हमने कनेक्ट कर लिया हूँ, है ना। और ये जो केबल है ये होस्ट में जाएगा, यहाँ पे होस्ट होगा, देखो टू होस्ट, ये होस्ट में यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देना है, आराम से कनेक्ट कर देना है, आराम से हो जाता है ये। देखो यहाँ पे मैं कर रहा हूँ, यहाँ पे मैंने कर दिया हूँ, है ना। और फिर ये वाले हमारा जो पोर्ट है यूएसबी, ये यूएसबी इसको इसमें कनेक्ट कर देना है computer में। अभी जैसे हम कनेक्ट कर दिया है ना, ये हमारा कनेक्ट हो गया है। अभी क्या करेंगे हम, इसको कनेक्ट करने के बाद हमें इसका ड्राइवर डाउनलोड करना पड़ता है। ड्राइवर अभी देखो कनेक्ट हो गया है, है ना। अभी ऑडासिटी आपको ऑडासिटी ओपन करना है। अगर ऑडासिटी आपको आ, नहीं पता कि किस तरीके से फ्री में डाउनलोड करता है, फ्री सॉफ्टवेयर है, इसमें कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं, हम फ्री बता रहे हैं। तो इस पर नेक्स्ट में ऑडासिटी किस तरीके से डाउनलोड करते हैं वो नेक्स्ट वीडियो इस पर आएगा। तो अभी चलते हैं, सबसे पहले इसका सेटिंग भी करना ज़रूरी होता है computer में। इसको हम सेटिंग, अभी इसको बंद करके हम पहले सेटिंग कर लेते हैं computer में। या तो आप ऐसे करें, है ना, पहले मैं दिखाता हूँ आपको। आ, इसको सेटिंग करने के बाद सेटिंग कर ले, फिर सेटिंग करने के बाद एक ड्राइवर होता है जो P S R I five hundred, जब तक वो नहीं डाउनलोड करके आप इंस्टॉल करेंगे अपने पीसी में, जब तक आपका ये रिकॉर्डिंग होगा नहीं, होगा भी तो सुनेगा नहीं यहाँ पे लाइव, है ना। और तो इसलिए वो आपको करना ज़रूरी है। तो मैं अभी computer स्क्रीन पे जाके आपको सेटिंग भी बताऊंगा और वो फाइल डाउनलोड करके इंस्टॉल करके फिर आपको ऑडासिटी में रिकॉर्ड करके बताऊंगा। ओके, दोस्तों अभी मैं अपने computer के स्क्रीन पे आ गए हैं और हम डाउनलोड करना है जो यामाहा का जो ड्राइवर है हमारा यूएसबी, ये वाले देखो Yamaha Steinberg USB control panel, ये वाले हमें डाउनलोड करना है, है ना। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, अपना ब्राउज़र खोलेंगे इंटरनेट का, क्रोम चाहे जो भी आप यूज़ करें, है ना, उसको मैं क्रोम ओपन कर लिया और इसमें जाके यामाहा, यामाहा देखो यामाहा का जो वो सॉरी देखो स्टीन यूएसबी ड्राइवर हमें डाउनलोड करना है यामाहा का। यहाँ देखो ये वाली साइट पे जाना है आपको, U S A Yamaha dot com, Yamaha Steinberg U S B driver, है ना। विंडोज़ के लिए आप जो भी यूज़ करें इस पर क्लिक करें ये साइट पे, और ये से हम आ गए इस पे, है ना, इस पे आ गए। इस पे आने के बाद नीचे जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे, देखो यहाँ पे येस कर देंगे, I agree, देखो लाइसेंस एग्रीमेंट डाउनलोड फाइल, ये फिर ये यूएसबी, ये इसको डाउनलोड करना है। जैसे हम इस पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे हमारा डाउनलोड हो जाएगा और इसको ओपन करेंगे, शो इन फोल्डर हमारा जहाँ पे डाउनलोड हुआ है यहाँ पे हमारा आ गया। अब इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे, है ना, यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर देंगे, विन रेयर है ना, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट यूएसबी, यहाँ पे जैसे हम एक्सट्रैक्ट कर देंगे तो हमारा यूएसबी यहाँ पे ये आ गया। देखो इसको ओपन करेंगे, इसको भी ओपन करेंगे और इसमें हमारा यहाँ पे सेटअप है, है ना। ये सेटअप को हम इंस्टॉल करेंगे, हम ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुके हैं तो आप इंस्टॉल कर लेना, या तो मैं दिखाता हूँ। इस पर डबल क्लिक करना है और इसको एस कर देना है। देखो हमारा Yamaha streamer driver जी ऑलरेडी इंस्टॉल है ना, ये ऑलरेडी इंस्टॉल है, आपको नहीं इंस्टॉल होगा इंस्टॉल कर लेना है। फिर जाके आपको इसको क्लोज कर देना है, आपका यहाँ का काम ख़त्म हो गया है ना। अब भी हम जाएंगे ऑडासिटी ओपन करेंगे, ऑडासिटी, ऑडासिटी इससे पहले आपको सेटिंग कर लेना है। अगर आपको ऑडासिटी में नहीं आ रहा है तो किसी किसी computer में क्या होता है, laptop में ऑटोमेटिक ले लेता है साउंड, नहीं तो कंट्रोल पैनल में जाना है, कंट्रोल पैनल इसमें जाना है, यहाँ पे जो हमारा हार्डवेयर एंड साउंड है इस पर क्लिक कर देना है, साउंड पे जाना है और साउंड पे देख लेना है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम हेडफोन यूज़ कर रहे हैं या नहीं यूज़ कर रहे हैं। मैं देखो मैं डिजिटल कीबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ, ये आ गया है, है ना, क्योंकि मैं ये यामाहा का जो था P S R I five hundred यहाँ पे दिखा चुका है आपका हेडफोन जो भी मतलब आप अगर कर रहे हो तो आपको यहाँ फिर रिकॉर्डिंग पे जाना है, रिकॉर्डिंग पे भी वही करना है, साउंड पे जाना है, ऑटोमेटिक ये ले लेता है, और अगर नहीं लेते हैं तो किसी किसी computer में दिक्कत होते हैं। तो चलो अभी हम क्या करेंगे, ऑडासिटी अपना ओपन करेंगे।
ऑडासिटी, ऑडासिटी भी फ्री सॉफ्टवेयर है, मैं इस पर भी वीडियो बना दूंगा कैसे डाउनलोड करते हैं। तो इसको ओपन कर लिया। अब इसको ओपन करने के बाद देखो हम जैसे ही यहाँ पे रिकॉर्डिंग करके और यहाँ पे जैसे रिकॉर्डिंग करके हम कीबोर्ड पे कुछ बजाएंगे तो वो रिकॉर्ड होगा। देखो अभी यहाँ पे वेब नहीं आ रहा है, नहीं रिकॉर्ड। जैसे हम कीबोर्ड पे बजा रहे हैं, देखो देखो अभी देखो अभी मैं कीबोर्ड पे ये प्रेस कर रहा हूँ तो इस पे साउंड आ रहा है, मतलब हमारा रिकॉर्डिंग हो रहा है। अगर फिर से स्टॉप करना है तो स्पेस कर देना, या तो यहाँ से यहाँ से रिकॉर्डिंग होता है। और फिर इसको हमें क्या करना है, इसको हमें सेव करना है तो यहाँ पे फाइल पे जाना है और इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर देना है, export as M P three, export as web. तो वेब में करना है, वेब में आपको अच्छा क्वालिटी मिलेगा। तो इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे जहाँ पे आपका डेस्कटॉप पे कहीं पे भी डाउनलोड करना है, इसके नाम से डेमो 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 रिकॉर्ड है ना, कहाँ पे डाउनलोड करना है, मैं कहीं पे भी इसको एक्सपोर्ट कर देता है कोई भी फाइल में। चलो हम डेस्कटॉप पे ही कर देते हैं डेमो रिकॉर्ड, ओके है ना। और इस पर भी यहाँ डेमो कुछ भी ये स्किप भी कर सकते हैं, है ना। ओके कर दिया, <clears throat> हमारा सेव हो गया है। अभी देखो देखते हैं यहाँ पे डेमो नाम का, देखो यहाँ पे डेमो रिकॉर्ड, यहाँ पे देखो ये डेमो रिकॉर्ड, ये music अभी बजाएंगे तो ये चलेगा। देखो ये है ना, अभी ये बज रहा है, आपको नहीं सुनाई देगा लेकिन हमें सुनाई दे रहा है, है ना। तो क्योंकि मैंने ये सेटअप करके रखा है, इसको आ, मैं इसको बॉक्स में नहीं जोड़ा है तो इसलिए। तो ये था हमारा जो किस तरीके से आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो P S R I five hundred को यामाहा का। तो ये ड्राइवर नहीं डाउनलोड करेंगे दोस्तों तो आपको ये रिकॉर्डिंग नहीं होगा। ड्राइवर डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है, उसके बाद आपको काम करना है तो ही आप कर सकेंगे। और यहाँ पे जो सेटिंग सेटिंग है इस पर ज़्यादा से ज़्यादा आपको 48 रखना है, नहीं तो यहाँ पे देखो forty four one zero zero ले लिया है।
ये था किस तरीके से हमने ये Yamaha को अपने keyboard को इस computer में ऑडासिटी के साथ क्या-क्या डाउनलोड करना पड़ा, क्या-क्या करना पड़ा वो हमने बताया। अभी आपको कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करना, उस पर भी हम वीडियो बना देंगे। अगर कोई प्रॉब्लम आए तो मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा।